आज की इस क्लास में मैं आपको भारतेंदु युग की विशेषताओं को बहुत ही गहराई से समझाऊंगा, चाहे आप बोर्ड एग्जाम में पेपर दोगे या कंपटीशन एग्जाम में दोगे, ठीक है, सब में कहीं ना कहीं पर इसकी विशेषताओं का वर्णन देखने को मिलता है। तो थोड़ा सा पहले भारतेंदु युग के बारे में जान लेते हैं, ठीक है, कि वास्तव में है क्या है। तो ये आधुनिक काल का सबसे पहला प्रवेश द्वार माना जाता है। क्यों? क्योंकि आधुनिक काल जो है उसकी शुरुआत कब से हुई है, तो उसका काल संवत उन्नीस सौ है, ठीक है, काल संवत। और सन के हिसाब से पूछोगे तो अठारह सौ पचास से अठारह सौ पचास से इसकी शुरुआत हो गई थी। तो सबसे पहला जो युग आया था उसमें भारतेंदु युग है, ठीक है। इसका सम-, जो समय रहा है, समय अवधि, वो अठारह सौ पचास से उन्नीस सौ तक रहा। भारतेंदु युग को आधुनिक हिंदी साहित्य का प्रवेश द्वार माना जाता है, ठीक है। अब इसका जो नामकरण ये किसने किया, भारतेंदु जी ने किया था, इसलिए इनके नाम के अनुसार इसका नामांकन क्या हुआ है, भारतेंदु युग हुआ, ठीक है। तो ये कुछ इसके बारे में जानकारी थी। आइए जो हमारा प्रश्न है उसके ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहली विशेषता है राष्ट्रीयता की भावना। अच्छा, राष्ट्रीयता की भावना सब जानते हैं कि जो हमारा देश है उसके लिए मर मिटने की जो भावना है, उसके लिए देशभक्ति है, उसकी भावना इस युग में सबसे पहले जागृत हुई। तो इस युग के कवियों ने राष्ट्रीयता की भावना का चित्रण किया है, ठीक है। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं यहाँ पर विशेषताएं बता रहा हूँ। दूसरा है सामाजिक चेतना का विकास। इस युग में नई नई सामाजिक चेतना का विकास हुआ, जो मतलब समाज के हित के लिए कार्य करे, ऐसी भावनाओं का, इसमें युग में देखने को मिली। दो हो चुकी है, राष्ट्रीयता की भावना और सामाजिक चेतना का विकास। तीसरा जो है अंग्रेजी शिक्षा का विरोध, यानी कि जो ब्रिटिश शिक्षा थी उसका विरोध। इस युग की कविताओं में ने अंग्रेजी भाषा का, जो इस युग के जो कवि है उन्होंने अंग्रेजी भाषाओं का और अंग्रेजी शिक्षा का विका-, विरोध इनकी कविताओं में देखने को मिला, ठीक है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं आपकी इस युग की जितनी भी कविताएं लिखी गई उनमें ये तो अंग्रेजी भाषा और अंग्रेजी शिक्षा है उसका विरोध देखने को मिला है। अंतिम जो विशेषता है वो है आपकी विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग, जैसे मुक्तक काव्य का, प्रबंध काव्य का, ठीक है। इस काल में काव्य के विभिन्न रूप दिखाई दिए, जैसे यहाँ पर मुक्तक काव्य और प्रबंध काव्य, ठीक है। बहुत ही सिंपल सी, अ, यहाँ पर विशेषताएं बताई गई हैं, ठीक है। दो या तीन नंबर में पूछी जाती है, चार बता रहा हूँ फिर भी मैं आपको, ठीक है। तो पहली हो गई राष्ट्रीयता की भावना, दूसरी जो है सामाजिक चेतना का विकास, अंग्रेजी शिक्षा का विरोध और विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग। ठीक है, यदि दो नंबर में आता है और आपने इसकी हेडिंग हेडिंग लिख दी केवल इतना ही इतनी कि राष्ट्रीयता की भावना, सामाजिक चेतना का विकास, अंग्रेजी शिक्षा का विरोध और का विभिन्न काव्य रूपों का प्रयोग, तो भी आपको नंबर मिल जाएंगे, पर तीनों चारों नाम आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो अगले वीडियो में हम जानेंगे इसके प्रमुख कवि और उनकी रचनाओं। ठीक है, तो चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नोटिफिकेशन ऑन करिएगा, ताकि जो आपकी हिंदी, देखिए ये पूरी जो बुक है ये देख लीजिए, मैंने इतना पहले आपको बता चुका हूँ, ये भक्ति काल हो गया है, आदि काल हो गया है, ठीक है, सब कुछ। और आगे इसमें भी देख लीजिए पूरे आपको चीज़ें मिलेगी। ये जो आपका है ये आपका पद्य साहित्य का इतिहास के नाम से ही बुक है, देख लीजिए आप। ठीक है, पूरी व्याकरण इसमें आपको समझाई जाएगी। तो चैनल पर पहली बार हो ना तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, प्ले लिस्ट को फॉलो करिएगा, सारी चीज़ें आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएगी।